हेलो फ्रेंड्स आसुसमकिचिन.com में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपके लिए सुपर फूड में काउंट होने वाले मखाने की एक और रेसिपी लेके आई हूँ जो कि सच मुझ आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी जो है मखाने की स्वादिष्ट खीर मखाने से बनने वाली ये कि ये सच मुझ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और सावन भी शुरू हो चुके हैं ब्रत रखे जाते हैं तो फास्ट के लिए तो सबसे ज़्यादा अच्छा आप्शन है ये मखाने की खीर तरो ताजा कर देगी आपको और बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है तो चलिए सीख लेंगे हम आज की ये मखाना खीर तो सबसे पहले एक पैन को मैंने मीडियम फ्लेम पर गरम कर लिया है तो इसको अब आप दो मिनट के लिए अच्छे से मीडियम फ्लेम पर चला लिए इसको बिलुकुल क्रिस्प होने तक आपको चला लेना है तो एक दो से तीन मिनट इनाफ होंगे तो फिर आप दो मिनट बाद इसका एक पीस लेके चेक कीज़े इस तरीके से अगर ये क्रंच हो रहा है अच्छे से चटक रहा है इसका मतला हमारे जो ये मखाने है न ये कंप्लीटली रेडी हो गया है तो एक बरतन में इसको निकालिए और इसको साइड रुग दीजे तब तक हम और दयारी करते हैं यहाँ पे एक बड़ा पतीला मैंने ले लिया है और यहाँ पे मैंने जो बरतन लिया है ये थोड़ा सा हैवी बॉटर में सबसे पहले थोड़ा सा मैंने पानी इसमें डाल दिया है और इसके उपर डाल दिया है ये कम से कम 600 ml मैंने मिल्क आप यहां पे अपने परिवार की जरुवत के हिसाब से दूद की कॉंटिटी को बढ़ा सकते हैं फिर आपको यहां पे सब चीजों को थोड़ा सा जाता जाता बढ़ाना पड़ेगा सबसे बहले तो दूद को आपको क्या करना है फुल फ्लेम पे अच्छे से इसमें बॉइल लेके आना है दूद को एक अच्छे से टेंपरेचर पे आपको गरम करना है दूद अगर कच्छा है तो आप इसको अच्छी तरीके से बॉइल कीजिए जैसे ही दूद्ध बॉइल हो जाएगा इसमें आप अपने स्वादनुसार जो भी चीनी आप खाते हैं वो डाल दीजिए यहां पर मैंने धागा मिश्री का यूज किया है मैं नॉर्मली मिढश कग बीठास को अच्छे से बैलन्स कराने के लिए दागा मिश्री का ही यूज करती हूं चlık히 चीनी जैसे ही होती है लेकिन यह उन्रिफाइन होती है तो इसको अच्छी से हम थो मिनट के लिए ंच्रणाइन जिससे की जो यह दागा मिश्री है इसमें डेले जासे होते हैं थोड़े सी लागांठे होती है इसको मैंने क्रश करके लिया है तो इसको गलने में टैम लगेगा तो दो मिनट काफी होगा फिर जैसे ही गुल जाएगी इसमें हम डाल देंगे यह मखाने को मैंने कुछ मैंने इसमें साबुत मखाने डाल दिया है अब अच्छे से इसको हम चला देंगे क्यूंकि हमें अब यहां पे मखानों को दूद के साथ 5-6 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पका लेना है जिससे मखाने थोड़े से भारी हो जाएंगे अलके से यह दूद में थोड़ी सी गाड़ी हो जाएंगी थोड़ी देर चलाने की बात इसमें मैंने दूद में भिगोया हुआ केसर डाल दिया है यह ऑप्शनल है निकि इससे जो फ्लेवर है न वो बहुत ही बढ़ी आएगा और केसर या खीर किसे पसंद नहीं है तो मखाने की खीर में अगर आ नहीं पकाना नहीं तो यह रबड़ी बन जाएगी फ्लेम यहां पर मीडियम है और इसको कम से कम चार से पांच मिट हो गए है पकते हुए अब इसमें मैं यहां पर अपने पसंद के चॉप करे हुए ड्राइ फ्रूट्स टाल रही हूँ ड्राइ फ्रूट्स में जो भी लाओ वो fulfil सकते हैं यहां पर ऴोई कर सकते हैं दो मिन मिन के यह हमारे ट्राइ फ्रूट्स अच्छी सफ जाएंगे इसमें जाएगे इसमें शलाते चलाते ही तो आप बस यहमारा बन के तИयार हो गया है तो इसको आप तरीके 兒ब कीजिये गर्मा घरम सुट्थ कीजिए ऑन आप तरीके के प्रकार की खीर बना के खाते होंगे लेकिन यह खीर भी बहुत जादा टेस्टी और सूपर हेल्दी रहती है तो ब्रत के समय हो या नॉर्मल डेश में हो आप इसे पना के खा सकते हैं तो आप इस मखाने की खीर की रेसिपी को ट्राइ कीजिए और अपने अनुभव आसुसोम किचिन के साथ शेर करना ना भूलिएगा मैं मिलती हूँ आप से एक और नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए स्वस्त रहिए मस्त रहिए जिन्दा दिली बनाये रखिए और जुड़े रहिए आसुसोम किचिन से हर हर महादेब बबाए